Welcome, welcome, welcome. आप सभी का तहे दिल से स्वागत करती हूँ जुनूस किचन तड़का में। कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे, खुश होंगे, अपना ख्याल रख रहे होंगे, साथ ही बहुत सारा पॉजिटिव होंगे। तो आज की रेसिपी मैं आप सभी के लिए लेकर आ गई हूँ मेथी मटर मलाई और बहुत ही आसान तरीके से मैं आपको बताने वाली हूँ। घर में रखी चीज़ों से कोई बाहर की चीज़ आपको लाने की ज़रूरत नहीं है और बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल, बिल्कुल रेस्टोरेंट की टेस्ट। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगने पे ज़रूर से सब्सक्राइब करें और अच्छी लगने पे ही लाइक करें। सब्सक्राइब करते हो तो बेल आइकन को क्लिक करें। मेरे साथ जुड़े रहने के लिए कमेंट करें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने ले लिया है मेथी का एक गांठ पूरा, जो कि 250 ग्राम के करीब की है। दोस्तों, ठंड के सीज़न में मेथी बहुत फ्रेश मिलती है, तो बस वही मेथी आप लेकर आ जाना। और बस इस तरीके से हमें इसे साफ़ कर लेनी है। इसे हमें मतलब इसकी जो डंठल है हमें नहीं लेनी है, सिर्फ पत्तियाँ ही पत्तियाँ लेनी है। और शुरुआत की जो पतली पतली है ना, मतलब नाजुक सी, वो आ जाए तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट बाकी के डंठल नहीं आने चाहिए, सिर्फ पत्तियाँ आने चाहिए। जब इसको हम साफ़ कर लेंगे, साफ़ करने के बाद इसे धोकर पाँच से दस मिनट के लिए हम किसी भी कपड़े में या न्यूज़पेपर में डालकर पंखे के नीचे रख देंगे, ताकि इसमें जो नमी है, पानी है, सूख जाए अच्छे से। बस आप चाहें तो पहले आप धो लें, इसके बाद आप चुन लें। बस सुखा लेना है इसे, इसमें पानी नहीं होनी चाहिए। देखिए यहाँ पे हमारी मेथी बिल्कुल अच्छे से सूख चुकी है। अब हम क्या करेंगे, इसे ना बारीक बारीक काट लेंगे। मेथी को आप जितना बारीक काट सकते हैं उतनी बारीक से काटिए। इसके लिए आप नाइफ या फिर कैंची की भी, सीज़र की भी हेल्प ले सकते हैं। आपको जो मैं क्वांटिटी बता रही हूँ, छः से सात जनों की सब्जी मैं बना रही हूँ। इस हिसाब से अगर आप लेंगे तो आराम से छः से सात जन के लिए हमारी मेथी मटर मलाई बन जाएँगी। आपको कम के लिए बनाना है तो आप कम कम चीज़ें ले लें, ठीक है। देखिए यहाँ पे हमारी मेथी को मैंने बहुत ही बारीक से काट लिया है। सारी मेथी हमारी कट चुकी है। चलते हैं अब नेक्स्ट प्रोसेस में। चलिए यहाँ पे मैं आपको दिखाती हूँ हमें क्या-क्या चीज़ें ज़रूरत पड़ेंगी सब्जी बनाने के लिए, मलाई, मेथी मटर मलाई बनाने के लिए। ऐसे तो बेसिक सी चीज़ें हैं जो कि हमेशा हमारे घर पे रहती हैं। यहाँ पे मैंने दो बारीक हरी मिर्च काट ली है, नमक ले ली है मैंने, चीनी ले ली है, मैं इसकी क्वांटिटी में आगे बताऊंगी लेते वक्त। गरम मसाला ले ली हूँ मैं यहाँ पे, भुनी हुई जीरा पाउडर भी मैंने यहाँ पे ले लिया है। देखिए यहाँ पे मैंने धनिए का पाउडर ले लिया है, काली इलायची मैंने ले ली है। काली इलायची ना हो तो आप हरी इलायची ले लें। कसूरी मेथी ले ली है मैं, और यहाँ पे थोड़े से लहसुन की कलियाँ, थोड़े से बारीक कटे हुए अदरक, हरी धनिया, लाल मिर्च, कश्मीरी लाल मिर्च, इसको आप स्किप भी कर सकते हैं, 10 से 12 काजू, और यहाँ पे एक मीडियम साइज़ का प्याज। यहाँ पे मैंने दो मीडियम साइज़ के टमाटर भी काट के ले लिया है, उसे दिखाना।
मतलब वो सीन कट गई है, मैं आगे आपको दिखाऊँगी। यहाँ पूरे भर के मैंने एक कप मटर लिया है, आप कम भी ले सकते हैं या फिर एक कप भी ले सकते हैं। चलिए यहाँ पे हम क्या करेंगे, मटर को ना गर्म पानी में पाँच मिनट के लिए बॉईल कर लेंगे। हमारी मटर में अच्छे से स्वाद आ जाए इसके लिए हम आधा चम्मच नमक और एक चम्मच हम चीनी डालेंगे। यहाँ पे मैंने टी स्पून यूज़ किया है, इसी की वजह से मैंने दो बार डाला है। आप अगर नॉर्मल चम्मच ले रहे हैं तो आप एक चम्मच डाल लें। आप मटर को चख भी सकते हैं, बहुत ज़्यादा मीठी है तो आप चीनी ना डालें। और अब हम क्या करेंगे, दोनों चीज़ें घुलने के बाद मटर को डाल देंगे और मटर को पाँच मिनट तक उबलने देंगे। अगर आपके पास फ्रोजन मटर है तो इसकी ज़रूरत बिल्कुल नहीं है, इस प्रोसेस को आप स्किप कर दें। यहाँ पे देखिए बहुत अच्छी सी उबाल आ चुकी है हमारे मटर में। तो अब हम इसका, इसको क्या करेंगे, निकाल लेंगे और दूसरी बॉल में डालकर हम क्या करेंगे, इसकी कुकिंग प्रोसेस को रोकने के लिए क्या करेंगे, हम इसमें चिल्ड वाटर डाल देंगे। अगर आपके पास आइस है तो आप आइस क्यूब्स डाल सकते हैं, वरना आप चिल्ड वाटर फ्रिज का लें और इसमें डाल दें ताकि इसकी कुकिंग प्रोसेस रुक जाए और ये बिल्कुल हरी मटर दिखे, ताकि हमारी जो मेथी मटर मलाई है बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसी दिखे। रेस्टोरेंट वाली मटर बहुत ही हरी हरी दिखती है। तो यहाँ पे हमने अब दूसरा पैन ले लिया है और उसे एक साइड में रख दिया है। पैन में हम दो चम्मच तेल ले लेंगे और यहाँ पे हमारी ग्रेवी के लिए मसाले तैयार करेंगे। यहाँ पे मैंने 10 से 12 जो काजू लिया था वो मैंने फ्राई करने के लिए डाल दिया है। ये थोड़ा सा लाल हो जाए, मतलब फ्राई हो जाए, क्रंच आ जाए इसमें, तो हम प्याज डाल देंगे। मैंने यहाँ पे एक मीडियम साइज़ का प्याज लिया था जिसे नॉर्मल कट कर लिया है बड़े-बड़े पीसेस में। यहाँ पे मैं दो हरी मिर्च का यूज़ कर रही हूँ, आधे इंच अदरक का टुकड़ा यूज़ कर रही हूँ जो मैंने नॉर्मल कट कर लिया है छोटे-छोटे पीसेस में, और आठ से दस यहाँ पे लहसुन की कलियाँ ले ली है मैंने। इन सभी को अच्छे से हम फ्राई कर लेंगे। आप चाहें तो अगर लाल मिर्च यूज़ नहीं करना चाहते हैं, ग्रेवी आपकी वाइट आपको चाहिए तो आप हरी मिर्च का यूज़ ज़्यादा करें, चार या पाँच ले लें तीखापन के लिए, और लाल मिर्च पाउडर स्किप कर दें, ठीक है। यहाँ पे जब हमारी प्याज अच्छे से लाल हो जाएगी उसके बाद हम क्या करेंगे, दो मीडियम साइज़ के टमाटर बारीक कट करके डाल लेंगे। बारीक मतलब नॉर्मल चॉप करना है, बिल्कुल बारीक चॉप नहीं करना है क्योंकि हम इसे ग्राइंडर में पीसेंगे ही। यहाँ पे हमारी टमाटर अच्छे से गल जाए इसके लिए मैं दो चम्मच, छोटी टी स्पून से दो चम्मच नमक डाल रही हूँ। अब इन सबको अच्छे से हम चलाकर ढक देंगे ताकि हमारी टमाटर गल जाए। यहाँ पे हम ना ही क्रीम यूज़ करेंगे, ना ही हम बाहर की कोई चीज़ यूज़ करेंगे। हम घर में रखी हुई मलाई से हम सारी रेसिपी बनाकर निकालेंगे। अगर आपके पास काजू नहीं है तो आप काजू को भी स्किप कर सकते हैं, ठीक है ना। यहाँ पे देखिए हमारे टमाटर बहुत अच्छे से गल चुकी है तो इसे एक बॉल में निकाल लेंगे ताकि ये ठंडा हो जाए। उसके बाद इसे ठंडा होने के बाद हम इसे ग्राइंड करेंगे, ठीक है। गरम-गरम में आप इसे ना पीसें। इसके बाद इसको हम साइड निकाल के रख लेते हैं और इसी पैन में हम क्या करेंगे, हमारी जो मेथी है बारीक कटी हुई है इसे हम थोड़ा सा सेक लेंगे ताकि इसमें जो मसाले लगे हुए हैं मेथी में लग, वो मिल जाए और मेथी सिक भी जाए, टेस्ट भी आ जाए और सिकने का सिक भी जाए। तो बस इस तरीके से हम थोड़ा पाँच मिनट के लिए, ज़्यादा नहीं, इसे हम भून लेंगे। देखिए, यहाँ पे हमारी मेथी अच्छे से भुन चुकी है तो इसको एक साइड में रख लेंगे और हमारी जो ग्रेवी के लिए मसाला रेडी किया था वो भी ठंडी हो चुकी है हल्की तो अब हम इसे ग्राइंड कर लेंगे। यहाँ पे मैं थोड़ी सी कसूरी मेथी को कढ़ाई में सेक कर निकाल ले रही हूँ ताकि लास्ट में हमें इसकी ज़रूरत पड़ सके। यहाँ पे मैं घर की बनी देसी घी यूज़ कर रही हूँ, इसकी रेसिपी मैंने आपके साथ शेयर की है। देखिए, इसमें बिल्कुल लेफ्ट ओवर भी नहीं है, जो नीचे बैठ जाती है ना काली काली सी लेफ्ट ओवर, बिल्कुल नहीं है। इस तरीके से मैंने इस रेसिपी को आपके साथ शेयर किया है, आप जाकर उस रेसिपी को भी चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने डेढ़ चम्मच देसी घी ले लिया है और इसमें हम डालेंगे एक काली इलायची। हम जो यहाँ पे काली इलायची डाल रहे हैं, इससे हमारी जो रेसिपी है मेथी मटर मलाई, उसमें बहुत अच्छी सी खुशबू आ जाएगी, टेस्ट आ जाएगी। आपके पास नहीं है तो आप हरी इलायची भी डाल सकते हैं। अब मैं डायरेक्ट ही इलायची डालने के बाद मसाले डाल दूँगी जो हमने ग्रेवी बनाकर रखा है। मैं जीरा का यूज़ यहाँ पे नहीं कर रही हूँ, साबुत जीरा का, ठीक है। बहुत ज़्यादा मसाले हमें यूज़ नहीं करने, हल्के फुल्के मसाले से ही ये रेसिपी बनकर निकलती है और काफ़ी टेस्टी बनकर निकलती है। अब इसे हम अच्छे से भून लेंगे मसाले में, जब तक कि जो हमारी घी है वापस से ना आ जाए तब तक हम भूनेंगे। जब अच्छे से भूनने को होगी तो यहाँ पे हम कुछ सूखे मसाले भी ऐड कर देंगे। यहाँ पे मैंने दो टीस्पून धनिए का पाउडर डाला है, डेढ़ स्पून मैंने टी स्पून से डेढ़ स्पून लाल मिर्च पाउडर डाला है जो कि कश्मीरी लाल मिर्च है, और एक स्पून मैंने जीरा पाउडर डाला है और आधी टीस्पून मैंने नमक डाला है, क्योंकि हमने नमक पहले भी यूज़ कर रखा है तो नमक ध्यान देकर ही डालें। अब इन सबको आपस में मिलाते हुए हम क्या करेंगे, इनको अच्छे से भून लेंगे, ठीक है। और यहाँ पे हम भूनते हुए ही हमारी जो मेथी सेकी हुई है उसे डाल लेंगे और मटर भी डाल लेंगे। देखिए यहाँ पे हमारे मसाले काफ़ी अच्छे से भुन चुकी है। यहाँ पे हम क्या करेंगे, हमारी मेथी को मटर को भी डालकर अच्छे से पका लेंगे। इसी टाइम पे दोनों को हमें अच्छे से पकाना है। यहाँ पे हम उबले हुए मटर भी डाल देंगे जो हमने सबसे पहले ही उबाल कर एक साइड में रखा था। अब इन्हें आपस में हम अच्छे से मिला लेंगे और कुछ देर के लिए हम अच्छे से इसे भून लेंगे। हमें इसे भूनने के लिए पाँच मिनट चाहिए होगी। इसके बाद हम इसे दो से तीन मिनट ढककर पका लेंगे ताकि हमारी मटर अच्छे से पक जाए, मेथी अच्छे से पक जाए। मेथी तो अपने आप ही पक जाएगी एक से दो मिनट में, पर मटर अच्छे से पकनी है ताकि खाते वक्त मटर बिल्कुल नरम रहे और स्वाद से भरी रहे। तो यहाँ पे देखिए हमारी मसाले काफ़ी अच्छे से भुन चुकी है। अब हम यहाँ पे डालेंगे एक कप दूध। हाँ, दूध, और दूध को हम तड़का लगाएँगे। सबसे पहले दूध को डायरेक्ट ही हम क्या करेंगे, ग्रेवी में नहीं डालेंगे, सब्जी में नहीं डालेंगे। हम क्या करेंगे, जो हम ग्रेवी बना रहे हैं, जो सब्जी बना रहे हैं, दो चम्मच उसे हम पहले दूध में मिला लेंगे ताकि टेम्परेचर जो होती है ना इक्वल हो जाए सब्जी की और मिल्क की, ठीक है। तो वो आपस में अच्छे से मिल जाएगी, वरना अगर आप डायरेक्ट ही ग्रेवी में आप दूध डाल दोगे तो दूध हमारी फट जानी है, ठीक है? तो आप क्या करेंगे, दो चम्मच लेकर पहले दूध में मिला लेंगे ग्रेवी को, उसके बाद हम ग्रेवी में पूरा मिल्क डाल देंगे। यहाँ पे मैं आधे कप से थोड़ा सा पानी यूज़ कर रही हूँ। मैंने आधा कप लिया, आधे कप से आधा कप मैंने पानी का यूज़ किया। आप अपनी ग्रेवी की थिकनेस के हिसाब से पानी लें कि आपको ग्रेवी कैसी होनी चाहिए, ठीक है? तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा पानी का यूज़ किया। अब इसे हम ढककर ना पाँच से छः मिनट के करीब करीब अच्छे से पकाएँगे। देखिए यहाँ पे हमारी जो घी, तेल, मसाले कितने अच्छे से भून चुके हैं, एकदम रेडी हो चुकी है, घी कितने अच्छे से ऊपर आ चुकी है। यहाँ पे हम डालेंगे आधी चम्मच गरम मसाला और हमने जो तवे में, कढ़ाई में सेक के रखा था कसूरी मेथी, उसे हाथों से घिस कर डाल लेंगे, बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल लेंगे और आपस में सभी चीज़ों को मिला लेंगे ग्रेवी के साथ। अब यहाँ पे हमें क्या लेना है, हम क्या ऐसी चीज़ है जिसे डालकर हमारी रेसिपी को कंप्लीट करेंगे, तो वो है मलाई। बिना मलाई के मेथी मटर मलाई कैसे बनेगी? तो यहाँ पे मैं घर की मलाई ले रही हूँ, मैं कोई मार्केट की क्रीम वगैरह यूज़ नहीं कर रही हूँ। हमारे घर में नॉर्मल दूध गर्म करते हैं, मलाई जमती है, उसे हमें ले लेना है। दो से तीन बड़ा चम्मच, यहाँ पे मैंने तीन बड़ा चम्मच मलाई लिया था। अब इन सभी को आपस में मिला के फिर से हम क्या करेंगे, तीन से चार मिनट के लिए पकने देंगे ढक के, ठीक है ना जी। तो चलिए इसे हम ढक देते हैं। देखिए यहाँ पे हमारी मेथी मटर मलाई बनकर कितनी अच्छे से तैयार हो गई है, घी कितने अच्छे से ऊपर आ गई है और आप ग्रेवी की थिकनेस भी देख सकते हैं। आप चाहें तो इससे गाढ़ी भी बना सकते हैं। हमारी मेथी मटर मलाई बनकर रेडी है। तो चलिए अब मैं आपको सर्व करके भी दिखाती हूँ कि ये बिल्कुल बिल्कुल ही रेस्टोरेंट जैसी लग रही है या नहीं, आप मुझे बताएंगे। वीडियो अच्छी लगने पे मुझे लाइक ज़रूर देंगे, कमेंट करके मुझे बताएंगे कि आप ट्राई किए हो या नहीं, ट्राई किए हो तो आपकी रेसिपी कैसे बनकर आई है। साथ ही वीडियो अच्छी लगे, मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो चैनल को बिना सब्सक्राइब किए बिल्कुल ही ना जाएं। सब्सक्राइब करते हो तो बेल आइकन को क्लिक करें। इसे आप रोटी, पराठे, लच्छे पराठे, पूरी किसी के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। आप ज़रूर से इसे बनाकर ट्राई करें एक बार इस ठंड के सीज़न में। दोस्तों मिलती हूँ अगली वीडियो में आप सभी से, तब तक अपना ख्याल रखें और अपनी फैमिली का ख्याल रखें। यहाँ तक वीडियो देखने के लिए दिल से आप सभी का धन्यवाद।